तमीज से बात करिए, मैं सीनियर हूँ आपका।
और अब संदीप भैया छोटे नौकर लग रहे हैं।
ये कितनी उम्मीद है कि इंडिया और पाकिस्तान का मैच होगा ही होगा?
हाँ, पाकिस्तानी फैंस अगर कोई देख रहे हैं तो वो निराश ना हो।
हमें नहीं पता।
फैंस देख रहे हैं तो ये जरूर देख लें, सब लाल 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 बना है, एक ही हरा बना है भाई साहब। हाँ।
सच पूछो तो बहुत मुश्किल है।
मेरी इतनी अंदर से कभी नहीं बुक आई है जितनी आज बुक।
तो पाकिस्तान को करना क्या, मतलब ऐसे आंखें बंद करके यही करना है भैया, जिता दो जिता दो जिता दो।
कहो तो एक दुआ करनी होगी।
कोई भी एक गेम अगर कहीं हल्का इधर उधर पलटा तो पाकिस्तान का पत्ता कट जाएगा।
नमस्ते, मैं हूं हिमांशु, The Lallantop देख रहे हैं आप, और हमारे साथ मौजूद हैं नए नए चेहरे। ये हैं कमल जी, तारीख लिखते हैं, और ये हैं रविराज, ये तो खबर है लिखते हैं, देख लीजिए इनकी टी शर्ट से पता चल रहा है। हमारे यूट्यूब हेड हैं दर्पण शाह, ठीक है, उन्होंने आज आदेश दिया कि भाई साहब ये सारी गणित समझनी है, क्योंकि अगर नहीं समझोगे तो मुश्किल हो सकती है। तो हमने कहा चलो समझ लेते हैं, क्योंकि हमारे गणित में थे कम नंबर, 5 रुपए के नोट चिपकाए थे तब जाके पास हो पाए। तो आज ये समझेंगे कि ये हरा पीला, ये नीला, हरा है और लाल है, ये सब है क्या, ठीक। तो ये बताओ पहले सबसे बड़ी बात कि ये जो ये लाल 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 बना ये है क्या?
सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बोल दूं कि हिमांशु भाई ने अपना कुछ खुलासा कर दिया है, तो जो इनके जो दुश्मन है ना वो देख लीजिएगा कि अपना बता चुके हैं कि ये कैसी चीज़ें हैं। ठीक है, हिमांशु भाई आते हैं टेक्निकलिटीज़ पे। सबसे पहले हिमांशु भाई मैं बताऊं कि ये जो आपको लाल दिख रहे हैं ना, ये चारों जो आपको लाल दिख रहे हैं, तो ये जो टीम जैसे इंग्लैंड का है ये 4 मैच हार चुकी है, और जहाँ पे ग्रीन दिख रहा है तो ये मैच वो जीत चुकी है।
हाँ। हाँ। हाँ, ठीक है, हाँ हाँ
तो यहाँ और यहाँ पे एक और होता है कि अगर वो डैश बन के आता, अगर कोई मैच जैसे कैंसिल हो जाता है तो वो उनको वाइट डैश से वो उनको दर्शाते हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
तो मतलब कि इंग्लैंड इसमें 4 मैच लास्ट के हार चुकी, एक मैच उन्होंने जो जीता था उसको उन्होंने ग्रीन में दिखाया है।
हाँ। और सबसे बड़ी बात ये कि इंडिया तो यार सब हरे हैं, है ना, सब कुछ हरा है इनका, फिर भी ये सबसे ऊपर का ये नहीं है, जबकि इनके में एक के में लाल बना हुआ है।
हाँ जी, अब यहाँ पे एक चीज़ आपको देखनी होगी हिमांशु भाई कि जैसे इंडिया ने यहाँ पे 6 मैच आपको दिख रहे हैं, साउथ अफ्रीका के 7 मैच हैं, दोनों के पॉइंट आप देखोगे तो दोनों के पॉइंट आपको 12-12 पॉइंट दिखेंगे।
हाँ। हाँ, ठीक है,
फिर आपका यही सवाल एकदम वाजिब है कि अब फिर 12-12 पॉइंट है और सारे हरे हैं तो फिर क्यों नहीं दिख रहे हैं। यहाँ पे आपका खेल होता है नेट रन रेट का।
ठीक है,
आप देखो नेट रन रेट जो है यहाँ पे +2.290 है, जबकि इंडिया का +1.405 है। तो यहाँ पे जो ये रन रेट है ना, नेट रन रेट, तो वो साउथ अफ्रीका का हमसे ज़्यादा है, भले ही उन्होंने एक मैच ज़्यादा खेला।
ठीक है, हम्म हम्म
आप जैसे आज हमारा और श्रीलंका, हमारा श्रीलंका के साथ मैच हो रहा है, तो उस टाइम पे अगर ये चीज़ें हो रही है कि अगर इंडिया मैच जीत जाती है तो फिर उस टाइम पे रन रेट मतलब उसके पॉइंट्स के लिहाज से हम आगे चले जाएंगे, क्योंकि अभी हमारे 12 पॉइंट है, वो फिर 14 पॉइंट हो जाएंगे, तो उस टाइम पे हम पहले नंबर पे आ जाएंगे।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन अभी जो यहाँ पे है नेट रन रेट के चक्कर में हम लोग सेकंड पोजीशन पे हैं।
क्वालिफाई कर जाएंगे क्या हम तब?
हाँ, अगर मतलब आज का मैच जीत जाते हैं तो आज ऑफिशियली हम क्वालिफाई कर जाएंगे।
मतलब अभी इतने मैच जीतने के बाद हम लोग क्वालिफाई नहीं कर पाए।
नहीं, अभी मतलब है कि इसमें कुछ टेक्निकलिटीज हैं, कुछ टीम्स हैं। जैसे पहले अभी अगर आप पूछोगे कि एक हफ्ते पहले तक तो ऐसा लग रहा था कि जो टॉप की 4 टीम्स हैं, साउथ अफ्रीका, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, तो यही टीम्स क्वालिफाई करेंगी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अब क्या है ना कि इसमें पाकिस्तान भी एंटर कर चुकी है, जो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है।
अलो, मतलब इनके ये चार लाल हैं, एक हरा, फिर भी ये क्वालिफाई कर सकते हैं।
जी, मतलब पाकिस्तान की आप देखो तो इन्होंने क्या हुआ कि बीच में ये 4 मैच कंटिन्यू हारे थे, पहले 2 मैच जीत चुके हैं, एक मैच यहाँ जीते, तो अब इनके 3 मैच हो गए।
ठीक है। हम्म हम्म
अब पाकिस्तान के लिए मैं आपको दिखाऊं अगर पाकिस्तान की टीम के, तो पाकिस्तान के अभी बचे हुए हैं 2 मैच, और 2 मैच जो हैं वो दोनों मैच है काफ़ी तगड़े, एक न्यूजीलैंड यहाँ और एक जो मैच है उनका इंग्लैंड से बचा हुआ है।
हम्म ठीक है। हम्म हम्म
अब होगा क्या कि इनकी क्वालिफिकेशन के लिए आपको कुछ चीज़ें समझनी होगी कि पाकिस्तान कैसे अब सेमीफाइनल में जा सकता है, तो ये बहुत टेक्निकल यहाँ पे हो जाता है।
हम्म हम्म
आपको इसके लिए पहले मैं अगर आप पॉइंट्स टेबल में आपको दिखाऊं तो ये पहले पूरा पॉइंट्स टेबल देखिए। यहाँ पे पाकिस्तान के 7 मैच में 6 पॉइंट है।
हम्म
अब टॉप की 2 टीम को आप हटा दीजिए, साउथ अफ्रीका और इंडिया को हटा दीजिए। साउथ अफ्रीका इंडिया के 12-12 पॉइंट है, तो उनके अलावा ये 2 टीम्स मान के चलिए कि ये दोनों क्वालिफाई, एक पैर जो इनका है वो सेमीफाइनल में एक कदम ये रख चुके हैं।
हम्म
अब हाँ, अभी मतलब ऑफिशियल नहीं हुआ, अगर वो यहाँ पे इन दोनों टीम्स के, लेकिन चांसेस सबसे ज़्यादा अभी हैं।
मतलब पक्का नहीं हुआ लेकिन अभी। हम्म
और ये ऐसी उम्मीद है कि ये दोनों टीम्स बहुत कुछ if and what ना हो ना, तो ये दोनों टीम्स अपना क्वालिफाई कर जाएगी।
हम्म
इनमें चक्कर क्या फंसेगा वो मैं आपको सबसे पहले बता दूं। तो जैसे साउथ अफ्रीका है, इनको अपने जो भी बाकी बचे मैच हैं, इनके 7 मैच हो चुके हैं, हर टीम्स को 9 लीग मैच खेलने हैं।
हम्म हम्म
तो इसमें अगर जैसे 7 मैच के बाद 2 मैच इनके बचे, अगर ये अपने दोनों मैच हार जाते हैं, Indian Team अगर अपने 3 मैच जो उनके बचे हुए हैं वो तीनों मैच अगर हार जाती है, तो फिर उसके बाद चक्कर फंस सकता है, उसमें फिर होगा खेल रन रेट का, पॉइंट्स का।
अच्छा। हम्म
तो ये दोनों टीम्स के साथ अभी बहुत ज़्यादा खतरा नहीं है। अब आती है बात यहाँ पे उसके नीचे की जो टीम्स हैं, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और अफगानिस्तान।
हम्म
आज मतलब श्रीलंका भी है, अगर श्रीलंका आज जीत जाती है आज का मैच तो वो भी फिर इस रेस में आ जाएंगे।
हम्म
और नीदरलैंड भी मेरे ख्याल से रेस में होगी अभी।
नीदरलैंड्स भी है, नीदरलैंड्स भी अभी रेस में है क्योंकि इनके नीदरलैंड्स के 3 मैच बचे हुए हैं। अब सबसे पहले शुरू करते हैं यहाँ पे, आपने जैसे पाकिस्तान की बात की कि पाकिस्तान कैसे पहुंच सकते हैं।
हम्म
रवि एक सेकेंड, पाकिस्तान माइक दीजिए।
जी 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 जी
पाकिस्तान आपको याद होगा T20 world cup में भी एक मैच हारा था जिम्बाब्वे से और उसके बाद भी पहुंच गया था, जबकि माना जा रहा था कि वो मैच हारने के बाद लगभग संभव है।
वो बाहर हो गए।
और रवि T20 world cup में हमने देखा कि पाकिस्तान जिम्बाब्वे से मैच हारा और उसके बावजूद वो पहुंच गया, जबकि माना जा रहा था कि वो बहुत टफ, इसके बाद सिनारियो बहुत टफ होगा।
जी जी
और अभी भी पाकिस्तान के आप जितना सोशल मीडिया पे देखोगे उन्हें लग रहा है कि कुदरत का निज़ाम एंड ऑल, आप देख रहे होगे,
हम्म
जी जी
बोल रहे हैं कि पहुंचने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, जबकि पाकिस्तान लगातार हार रहा है, हम देख रहे हैं। तो ये थोड़ा सा, क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग है कि बहुत मैच बचे हैं, पाकिस्तान को अच्छे से समझा सकेंगे कि क्या सिनारियो है।
हम्म
लोगों का अधिकतर इंटरेस्ट अभी इस शायद वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा इसी बात पे कि क्या पाकिस्तान पहुंच जाएगा, और पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा तो इंडिया से मैच हो जाएगा,
हाँ, मेरा भी
जी जी
वो
हाँ, क्योंकि एक सवाल ये है मेरा, इसी में जोड़ देता हूं मैं, कि सबसे ज्यादा मौज देखो भाई साहब, मौज इसी में आती है भारत और पाकिस्तान, है ना, क्योंकि हाँक के देखा जाता है और आखिरी बॉल तक देखा जाता है।
वही, क्योंकि जी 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 जी
तो इसकी कितनी संभावना है कि पाकिस्तान इंडिया के साथ आके सेमीफाइनल खेलेगा?
जी ठीक है। अब इसके लिए सबसे पहले अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि इसके लिए सबसे पहले आपको देखना होगा कि पाकिस्तान सेमीफाइनल में पहुंच पाती है कि नहीं, सबसे बड़ा सवाल ये है।
हम्म हम्म
अब पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए क्या करना होगा पहले वो जान लीजिए।
हम्म
अब सबसे पहले यहाँ पे आइए, आप पॉइंट्स टेबल पे देखिए तो पाकिस्तान का अगर मैं देख पा रहा हूँ तो 6 पॉइंट है 7 मैच खेलने के बाद।
हम्म
अब 9 मैच, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि 9 मैच हर टीम्स को खेलनी होती है लीग स्टेज में। पाकिस्तान के बचे मैच 2। अब पाकिस्तान के कौन कौन से मैच बचे हैं ये भी मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ आप देख सकते हैं कि 4 तारीख यानी कि परसों परसों पाकिस्तान का मैच है न्यूजीलैंड से, और इंग्लैंड और पाकिस्तान का मैच है 11 नवंबर को।
हम्म ठीक।
अब सबसे ज़्यादा जो मज़ेदार मैच होने वाला जी, और पाकिस्तान का इंग्लैंड से मैच है, और वो दोनों की एक 4 तारीख को है और एक 11 तारीख को।
एक सेकंड रवि, आप पाकिस्तान का न्यूजीलैंड से मैच है और इंग्लैंड से मैच।
अब सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग मैच यहाँ पे जो हो जाता है वो पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का। अब आप कहेंगे कि ऐसा क्यों, तो ये देखिए यहाँ पे पॉइंट्स टेबल पे न्यूजीलैंड की टीम के कितने पॉइंट्स है, 8, पाकिस्तान की टीम्स के हैं, पाकिस्तान की टीम के पॉइंट है 6, और दोनों ने खेल रखे हैं 7-7 मैच, मतलब बचे दोनों टीम्स के अब 2 मैच।
हम्म 6। हम्म हम्म
तो यहाँ पे अगर Pakistani Team अगर न्यूजीलैंड के खिलाफ ये मैच जीत जाती है तो न्यूजीलैंड के बराबर ही उसके पॉइंट्स आ जाएंगे, मतलब दोनों टीम्स के 8-8 मैच हो जाएंगे और दोनों के पॉइंट्स जो है वो 8-8 हो जाएंगे।
हम्म हम्म
अब फिर होगा क्या कि पाकिस्तान मतलब टेक्निकली अगर ये दोनों मैच जीत भी जाती है, सिर्फ पाकिस्तान की बात करूं तो अगर दोनों मैच जीत भी जाती है तो पाकिस्तान के टोटल पॉइंट्स होंगे 10, और 10 के बाद क्योंकि अभी और भी टीम्स के जैसे मैच बचे हुए हैं, यहाँ पे पूरा पॉइंट्स टेबल देखिए तो और भी टीम्स जैसे अफगानिस्तान इस रेस में है, अभी श्रीलंका को भी मान के चलिए, नीदरलैंड्स भी इस रेस में है।
हम्म हम्म
दो टीम जो है बांग्लादेश और इंग्लैंड वो पूरी तरह से एकदम से वो बाहर हो चुकी है, तो उनके पास अब चांसेस बचे नहीं है।
हम्म
तो फिर अब पाकिस्तान के साथ क्या होगा कि ये अगर 10 पॉइंट लेके भी आ जाते हैं, अगर वो 10 पॉइंट तक पहुंच भी जाते हैं तो वो सीधा क्वालिफाई नहीं करेंगे। पाकिस्तान को होगा दूसरी टीम्स पे डिपेंड रहना। अब दूसरी टीम्स कौन कौन है जिन पे उनको डिपेंडेंट रहना होगा, तो सबसे पहले मैं बताऊं ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड से शुरू करते हैं। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के 8 पॉइंट है, न्यूजीलैंड के 8 पॉइंट है।
हम्म
ऑस्ट्रेलिया के 3 मैच बचे हुए हैं, न्यूजीलैंड के 2 मैच बचे हुए हैं। न्यूजीलैंड को एक मैच पाकिस्तान से खेलना है। अगर पाकिस्तान जीत जाते, सबसे पहला सिनेरियो तो पाकिस्तान के लिए ये है कि पाकिस्तान को अपने दोनों मैच जीतने होंगे, वो सबसे पहली चीज़ है उसको पाकिस्तान, इसके अलावा कोई if and but नहीं है। अगर पाकिस्तान एक मैच भी हार जाती है मतलब पाकिस्तान सीधा से मतलब सेमीफाइनल की रेस से बाहर।
हम्म हम्म
फिर आता है अगर पाकिस्तान दोनों मैच जीत जाती है, फिर उसके बाद क्या सिनेरियो है, तो फिर जैसे यहाँ पे न्यूजीलैंड, उनके लिए एक खतरा जो है वो न्यूजीलैंड बनी हुई है।
हम्म हम्म
अगर अगला मैच पाकिस्तान जीत जाती है तो फिर उसमें इक्वेशन लेवल होगा, लेकिन फिर वहाँ पे अगर मान लो कि पाकिस्तान उसमें फंसती है, न्यूजीलैंड का मैच है पाकिस्तान के अलावा श्रीलंका से बचा हुआ।
हम्म
अगर वो पाकिस्तान से हार भी जाती है न्यूजीलैंड की टीम, तो उनके पास एक चांस होगा कि वो श्रीलंका से अच्छे मार्जिन से जीतें।
हम्म हम्म
और न्यूजीलैंड का रन रेट अभी भी पाकिस्तान से बेहतर है। रन रेट मैं आपको दिखा दूं, देखिए आप यहाँ पे जो है ना, ये प्लस माइनस का गेम जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म हम्म
यहाँ पे जो ये प्लस माइनस है, तो न्यूजीलैंड का आप देखेंगे तो ये प्लस में है और यहाँ पे ये माइनस है।
हम्म
तो जिनका भी ये ज़्यादा होता है, अगर मार्जिन थोड़ा सा भी है ना, जिनका ज़्यादा मार्जिन होगा वो टीम ही क्वालिफाई करेंगे, मतलब टॉप फोर्स की टीम।
हम्म हम्म
सबसे पहले तो ये आपको पता ही है कि जैसे टॉप 4 टीम्स जो हैं वो सेमीफाइनल में जाती हैं, तो उसमें अब न्यूज़ यहाँ पे चक्कर चार ही टीम Semifinal में जाएंगी, चार <laughs> टीम Semifinal में जाती हैं।
हम्म मतलब चार ही टीमें Semifinal में जाएंगी। हम तो सोचे थे झहुआ भर जाएंगी। हाँ।
तो यहाँ पे यही फंस रहा है कि अब पाकिस्तान को सबसे पहले दोनों मैच जीतने होंगे, बहुत सिंपल उसमें बताऊं।
हम्म
उसके बाद उनको ये मनाना होगा कि न्यूजीलैंड को तो अगर दोनों मैच पाकिस्तान जीतती है तो ऑब्वियस सी बात है कि एक मैच उनको न्यूजीलैंड को ही हराना है।
हम्म
उनको ये दुआ करनी होगी कि ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड में से कोई एक टीम जो है अपने दोनों मैच हार जाए। जैसे ऑस्ट्रेलिया के 3 मैच बचे हुए हैं एक्चुअली, तो ऑस्ट्रेलिया अपने तीनों मैच अगर हार जाती है तब भी पाकिस्तान के पास चांस होगा कि वो क्वालिफाई कर जाएंगे 10 पॉइंट के साथ, और ऑस्ट्रेलिया के 8 ही पॉइंट रह जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
और वैसे ही अगर न्यूजीलैंड के साथ अगर मान लो कि अगला मैच पाकिस्तान जीत जाती है और उसके साथ साथ पाकिस्तान अपना लास्ट मैच भी जीत जाती है और न्यूजीलैंड अपने दोनों मैच हार जाती है, तो न्यूजीलैंड का मतलब 8 ही पॉइंट रह जाएगा और पाकिस्तान के हो जाएंगे 10, मतलब कि पाकिस्तान की टीम तब जाके क्वालिफाई कर जाएगी।
हम्म हम्म हम्म
एक चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि हिमांशु भाई, प्रॉब्लम ये नहीं है इस वर्ल्ड कप में कि बड़ी टीम किसको हरा रही है, प्रॉब्लम ये है कि छोटी टीम किसको।
हम्म हम्म
छोटे टीम्स किसको हरा रही है?
अभी इन्होंने बोला कि न्यूजीलैंड श्रीलंका से हार जाए, पर ये सोचिए अगर श्रीलंका आज इंडिया को हरा देती है और फिर न्यूजीलैंड को भी हराती है तो पाकिस्तान को फिर श्रीलंका पड़ जाएगी।
हाँ। हम्म हम्म
तो अभी पंगा पाकिस्तान के लिए, हम बात न्यूजीलैंड की इसलिए कर रहे हैं सब लोग क्योंकि न्यूजीलैंड बड़ी टीम है, पर पंगा असली पड़ा है अफगानिस्तान से।
हम्म हम्म हम्म
अफगानिस्तान के 6 पॉइंट हैं और 3 मैच बचे हैं, वो 12 तक जा सकते हैं और पाकिस्तान अभी 10 तक ही जा सकती है।
हम्म
और अफगानिस्तान ने जिस जिसको हरा रखा है, अगर आप उस हिसाब से सोचेंगे तो उनके पास सबसे अच्छा चांस मुझे इस पॉइंट टेबल में अगर सेमीफाइनल में लगता है टॉप 3 के बाद, तो वो न्यूजीलैंड और पाकिस्तान से भी ज़्यादा अफगानिस्तान के पास है।
हम्म
अगर वो वैसी क्रिकेट खेल गए तो
भारत और अफगानिस्तान, मतलब आपको लग रहा है?
अब भारत का तो एक और चीज़ में एक सिनारियो, पाकिस्तान के लिए अभी सबसे बड़ा मदद चाहिए भारत से।
हम्म हम्म हम्म
भारत सारे मैच जीते, क्योंकि भारत से ऊपर तो वो जा नहीं सकते, तो भारत के सारे मैच जीतने से उन्हें फ़ायदा होगा।
हम्म
साउथ अफ्रीका भी अपने सारे मैच जीते, ये पाकिस्तान को फ़ायदा होगा।
हम्म
पाकिस्तान को चाहिए न्यूजीलैंड हारे, अफगानिस्तान हारे, श्रीलंका हारे, नीदरलैंड हारे, ये नीचे की दो टीम तो सिफर है।
पाकिस्तान की बात तो अफगानिस्तान सुनने वाला नहीं है।
है ना।
ये भी सही कहा आपने।
<laughs>
हाँ जी, अब जैसे कमल सर ने बताया तो उसमें भी एक चीज़ जैसे बता दूं, अफगानिस्तान की इन्होंने बहुत सही बात बोली कि अफगानिस्तान के पास सबसे ज़्यादा चांसेज हैं सबसे ऊपर जाने के।
हाँ।
6 मैच हुए हैं और उनके 6 पॉइंट हैं, मतलब अगर तीनों मैच जीत जाते हैं तो उनके हो जाएंगे 12 पॉइंट।
12, हाँ।
12 पॉइंट हो जाएंगे तो 12 पॉइंट तक अगर वो पहुंच जाते हैं तो पाकिस्तान का काम खत्म, क्योंकि पाकिस्तान मैक्सिमम 10 तक जा सकते हैं।
और रवि एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि अफगानिस्तान के मैच देखिए किससे हैं, ऑस्ट्रेलिया से,
हम्म
हम्म हम्म।
नीदरलैंड से, साउथ अफ्रीका से। गड़बड़ छाला ये बहुत ज़्यादा है कि अगर पाकिस्तान चाहती है कि ऑस्ट्रेलिया हारे, तो अगर ऑस्ट्रेलिया हारेगी तो अफगानिस्तान तो जीतेगी ना, ऐसा तो नहीं होगा कि दोनों हार जाएंगे।
हम्म
तो एक बहुत ही महीन रेखा है कि वो थोड़ा सा वो जीते, थोड़ा सा ये जीते, ऐसा नहीं है कि एक सब कुछ जीतता जाए।
हम्म
वहाँ वो ये नहीं चाह सकते कि अफगानिस्तान जीतते जाए, कि वो चाह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया हार जाए।
हम्म
पर अफगानिस्तान के मैच है नीदरलैंड से जो कि जीतने की संभावना है, साउथ अफ्रीका के साथ मैच है चेन्नई में जहां ऑस्ट्रेलिया को हराया था इंडिया ने, स्पिनिंग पिच, अपना खब्बू गेंदबाज, सब कुछ, अफगानिस्तान के पास बढ़िया
हम्म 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 हम्म।
और अफगानिस्तान की स्पिन अटैक सबसे बढ़िया है।
स्पिनर बॉलर।
अगर आप देखो तो मतलब अफगानिस्तान के पास 4 ऐसे स्पिनर हैं ना जो एक मतलब कभी भी गेम आपका पलट सकते हैं।
तो पाकिस्तान को करना क्या, मतलब ऐसे आंखें बंद करके यही करना है भैया, जिता दो जिता दो जिता दो।
हम्म। सबसे पहली बात कि उनको अपने पूरे मैच जीतने हैं, दोनों मैच जो बचे हुए हैं वो तो जीतने ही हैं, उसके अलावा उनका 2 मैच बचे हैं पाकिस्तान के, दोनों मैच जीतने ही हैं पाकिस्तान को।
तीनों मैच तीनों मैच, दो मैच और
उसके साथ साथ उनको क्या है कि उनको मतलब कहो तो एक दुआ करनी होगी कि न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया में से कोई एक अपनी टीम जो है वो अपने सारे मैच हार जाए।
हम्म हम्म
सबसे सिंपल इक्वेशन ये है।
ये
40% मैच जीतने हैं,
हाँ
हाँ
60% दुआ करनी है
हाँ, और उसके साथ साथ उनको सिर्फ इन्हीं दोनों टीम के साथ नहीं, जैसे इन्होंने अफगानिस्तान का नाम लिया तो उनको ये दुआ करनी होगी कि अफगानिस्तान के 3 मैच बचे हुए हैं, उसमें से कम से कम 2 मैच वो अफगानिस्तान की टीम हारे।
हाँ
अब वो मतलब अफगानिस्तान के साथ हारने के चांसेस इसलिए भी हैं कि कुछ भी है, ऑस्ट्रेलिया ने जिस तरीके से कमबैक किया है और जिस तरीके से साउथ अफ्रीका क्रिकेट खेल रही है, तो साउथ अफ्रीका की टीम आप देखो तो इस वर्ल्ड कप में सबसे बेहतरीन क्रिकेट खेल
हम्म हम्म।
अगर पहले बैटिंग करे तो।
रही है अगर पहले बैटिंग करे तो। ये इन्होंने सही कहा है।
लेकिन ये भी कहा जाता है यार, एक दिन हम ऐसे बैठे थे तो हमको कोई कोई ऐसे बताने लगा कि लास्ट मैच जब होता है तो ये लड़बड़ा जाते हैं, ऐसा भी होता है क्या?
हम्म। किसके? साउथ अफ्रीका की बात कर रहे हैं।
हाँ।
हाँ, एक मैच अभी नीदरलैंड से हुआ था जिसमें साउथ अफ्रीका की टीम फंसी थी, जो हम लोगों ने देखा था। लेकिन ऐसा नहीं है, अब वो होता है कि आप शुरुआती।
अब उनका पंगा नहीं है ना, वो अपने क्वालिफिकेशन के लिए नहीं उनको डरते, तब उनका फंसता मैच तब है जब उनका अपना क्वालिफिकेशन या सेमीफाइनल ऐसा कुछ होता है।
हम्म।
अभी तो वो पाकिस्तान को चाहिए उनकी मदद, जैसे T20 world cup में भी चाहिए थी कि यार साउथ अफ्रीका हार जाए, अब यहाँ चाहिए कि जीत जाए, तो उल्टी
हम्म हम्म। और एक चीज और सवाल ये है कि जैसे मान लीजिए अफगानिस्तान है, ठीक है, और पाकिस्तान है।
हाँ। हम्म हम्म
अब पाकिस्तान को ये है कि भैया सारे मैच जीतने हैं, पाकिस्तान कितने 7 हो चुके हैं, 2 और होने हैं, और इधर अफगानिस्तान है 6, ठीक है, इसको 3 और मतलब खेलने हैं,
हम्म। हाँ, 2 बचे हैं। हम्म।
अगर जीत गई तो
हाँ हाँ हाँ।
ठीक। तो अफगानिस्तान तो कहाँ चूकने वाला है, क्योंकि अफगानिस्तान तो भैया वही सब कहता है कि हारो जल्दी जल्दी, है ना, मतलब पाकिस्तान हारो, ये टाइप वाला रहता है ना।
हम्म। <laughs> हाँ हाँ, लेकिन अफगानिस्तान के आप यहाँ अफगानिस्तान की टीम को देखो,
यहाँ मैं अफगानिस्तान के ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड और साउथ अफ्रीका।
जी। अब जैसे अफगानिस्तान के जो मैच हैं वो नीदरलैंड्स, तो नीदरलैंड्स के चांसेस, मतलब सिर्फ चांसेस की बात कर रहा हूँ कि नीदरलैंड्स को अफगानिस्तान की टीम जिस तरीके का क्रिकेट खेल रही है तो नीदरलैंड्स को हरा सकती है, हराने के चांसेज हैं सबसे ज़्यादा, क्योंकि नीदरलैंड जो है वो उतनी स्ट्रांग नहीं है और जिस इंडियन सब कॉन्टिनेंट, हाँ
तो नीदरलैंड कैसा खेलती है? नहीं है।
220-230 रन मार दे तो कुछ कर सकते हैं वाला हिसाब है कि उनको उनकी बैटिंग थोड़ा सा
हाँ कुछ कर सकते हैं, मतलब आप वो मतलब एक कंपैरिजन करोगे ना तो उसमें आप अफगानिस्तान बहुत आगे हैं उनसे इसमें। अब यहाँ पे आता है उनके लास्ट के जो दो मैच है ना, जैसे ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका, अगर यही होता है कि फिर एक चीज़ है कि अफगानिस्तान जो मैंने जिक्र किया कि उनकी स्पिन अगर वो है वो कमाल कर जाती है, तब फिर चांसेस हैं कि कुछ उलटफेर ही कह सकते हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जिस तरीके का गेम खेल रही है, साउथ अफ्रीका खेल रही है, तो अगर अभी भी अफगानिस्तान हराती है तो वो कहीं ना कहीं एक उलटफेर, मतलब मेरे हिसाब से तो उलटफेर है।
उलटफेर होगा ही। और सबसे भयंकर सिनारियो ये भी है कि नीदरलैंड भी पहुंच सकती है अभी।
हाँ हाँ, और मतलब
तो पाकिस्तान का हाल ये नहीं है कि अभी केवल न्यूजीलैंड से
हाँ
हाँ,
लड़ना है, नीदरलैंड यानी केवल दो टीमें हैं जो बांग्लादेश है और इंग्लैंड है, उनका पत्ता कट गया है।
इंग्लैंड है वो बाहर।
अदरवाइज अभी 4-5 टीमें ऐसी हैं जो आपस में लड़ रही हैं और पाकिस्तान को बहुत मतलब वो एक एक जीत पे खुश हो रहे हैं, पर कोई भी एक गेम अगर कहीं हल्का इधर उधर पलटा तो पाकिस्तान का पत्ता कट जाएगा।
Shoiab Akhtar तो कहते भी हैं कि भाई साहब अफगानिस्तान ज़्यादा बेहतर टीम है, पाकिस्तान वाले खेल नहीं पा रहे हैं। देखे नहीं तो खूब सारा हल्ला मचाए पड़े थे। अब हमको ये समझाओ, ये जो पर्चियां लगी हैं, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका, ये वाली पर्चियां बदलती कि नहीं बदलती कि भाई नहीं अब ये वाला तुम जीत चुके हो, तुम इसके साथ नहीं खेलोगे?
हम्म हम्म नहीं नहीं, वो एक फिक्स है, वो एक इस वर्ल्ड कप के में जो होता है ना, आपको जैसे 9 लीग मैचेस हैं वो आपको डिसाइडेड हैं कि आपको वो 9 लीग मैच जो खेलने हैं, और इसमें क्या है कि 10 टीम्स हैं टोटल, तो बाकी मतलब जैसे आप इंडिया है, इंडिया के अलावा 9 और टीम जो खेल रही हैं, तो लीग मैच में आपको सबसे एक एक मैच खेलना है, तो वो पर्ची बदलने का कोई सवाल ही इसमें नहीं है।
हाँ, होता है, होता है। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। और पर्ची कहाँ बदलती है जाके?
हाँ, वो अगर सेमीफाइनल में आप पहुंच रहे हो तो अभी जैसे आप यहाँ पे आ जाओ, सपोज कि ये जो 4 टीम है, मतलब ये चारों टीम क्वालिफाई की, मतलब मैं अभी बस पाकिस्तानी फैंस अगर कोई देख रहे हैं तो वो निराश ना हो, मैं अभी सिर्फ यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि अगर जैसे <laughs>
हाँ हाँ हाँ। हम्म। नहीं, Pakistani Team देख रहे, मतलब फैंस देख रहे हैं तो ये जरूर देख लें, सब लाल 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 बना है, एक ही हरा बना है भाई साहब, बहुत बुरा हाल है।
हाँ उन्होंने कमबैक किया है ना पिछला मैच, लेकिन बहुत अच्छे से जीता है, तो उनकी उम्मीदें अभी बची हुई है।
हाँ।
हाँ, तो अब जैसे सपोज कि ये चारों टीम्स जो हैं टॉप 4, अगर यही टीम्स जो है वो सेमीफाइनल में पहुंच जा रही हैं, तो फिर क्या होगा कि आपको फिर ये देखना है कि कौन सी टीम टॉप पे रहती है, कौन सी टीम दूसरे नंबर पे रहती है, कौन सी तीसरे पे और कौन सी चौथे नंबर पे।
हम्म हम्म हम्म
तो उससे फिर डिसाइड होगा कि कौन किससे सेमीफाइनल खेलेगा। सपोज साउथ अभी जो मतलब अभी की जो स्टैंडिंग है इसके हिसाब से देखा जाए, मान लिया कि ऐसी ही चारों टीम्स रहती है, टॉप पे साउथ अफ्रीका, फिर इंडिया, फिर उसके बाद न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया रहती है।
हम्म हम्म हम्म
तो जो टॉप की टीम है साउथ अफ्रीका, उसका मैच होगा न्यूजीलैंड से, मतलब पहले वाले का जो मैच है वो चौथे वाले से होगा
हम्म।
वानखेड़े में।
वानखेड़े में।
हाँ।
और दूसरे वाले का जो है वो तीसरे नंबर
जहां अभी वो सचिन वाली वो लगाई गई है ना
जो बड़ा वाला
मूर्ति, जहां हम लोग वर्ल्ड कप जीते थे भाई, वो चीज को नहीं भूल सकते।
हाँ हाँ। अच्छा हमको एक चीज और बताओ, ये कितनी उम्मीद है कि इंडिया और पाकिस्तान का मैच होगा ही होगा, पक्का बताओ।
हाँ, अब ये चीज़ जो है इसको लेके हमने एक कॉपी भी की है और ये अभी मतलब ट्विटर से लेके हर जगह सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा यही सवाल चल रहा है।
हाँ। हम्म
और कमल सर भी बात कर रहे थे कि इंडिया और पाकिस्तान के पहुंचने के कितने चांसेस हैं।
हम्म
इंडिया पाकिस्तान का जो हमने सिनेरियो बता दिया ना अभी, इंडिया पाकिस्तान का मैच का एक ही सिनेरियो, इंडिया जीतते रहे हारे ना, इंडिया हारेगी नहीं, हम तो ये बोलेंगे, हम क्यों बोले हारे, इंडिया टॉप पे पक्का हो गई इंडिया।
हाँ कहा यार है। हाँ हाँ।
अब पाकिस्तान के पास एक ही चारा है चौथे पे आने का, तो अधिकतर संभावना यही है कि अगर पाकिस्तान क्वालिफाई करेगा तो इंडिया से मैच होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं।
हम्म हम्म
मैच होगा ईडन गार्डन में, क्योंकि वानखेड़े में या वो कहीं खेलने वाले हैं नहीं, तो ईडन गार्डन में उनका मैच होगा इंडिया और पाकिस्तान का।
हम्म हम्म
वो एक ही सिनेरियो, बेसिक सिनेरियो है कि अगर मतलब इंडिया को कुछ नहीं करना, पाकिस्तान को क्वालिफाई करना है, मैच हो जाएगा।
हम्म
हाँ, इन्होंने मतलब जो बताया एकदम सिंपल ये यही है कि Indian Team मतलब जो टॉप पे रहेगी उसका चौथे से, जैसे मैंने बताया, तो वही है कि Indian Team अगर टॉप पे और जिस तरीके से खेल रही है Indian Team अगर टॉप पे रह रही है और पाकिस्तान अगर क्वालिफाई करे भी 10 पॉइंट के साथ, तो
ठीक, तो इतना सारा गणित है। हम्म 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 करेगी भी क्या, नहीं कर पा रही, क्या कर पा रही है, ऐसा बताओ।
अभी तो मुश्किल है, अभी तो मुश्किल है, सच पूछो तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि इनको अभी दूसरी टीम पे जब डिपेंडेंट रहना होता है ना तो उसमें बहुत ही ज़्यादा लक का रहता है, तो वो उतना भी होता है कि अब किस्मत साथ दे दे, लेकिन इतना ज़्यादा भी साथ दे दे वो बहुत मुश्किल है।
हाँ। हम्म हम्म
तो अब इनके खुद के हाथ में तो कुछ रह नहीं गया है, ये डिपेंडेंट है अब दूसरी टीम पे।
हम्म
अब दूसरी टीम कैसा करती है कैसा नहीं करती है तो वो तो देखने वाली बात होगी, लेकिन वही है कि अगर ये कर भी जाती है ना तो ये चौथे नंबर पर आएगी, तो उसके बाद इंडिया और मतलब पाकिस्तान के मैच होने के बहुत ज़्यादा चांसेज हैं, जो सेमीफाइनल में ही यही दोनों टीमें खेलेंगी।
हम्म हम्म
अब इन्होंने जैसे सर ने बताया कि अभी ईडन गार्डन वाली बात, अगर वैसे जो है अगर फर्स्ट और फोर्थ टीम का जो मैच होगा वो वानखेड़े में होना था पहला, मतलब पहले दिन जो 15 तारीख को सेमीफाइनल है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन अगर पाकिस्तान चौथे नंबर पे आती है तो वो मैच वानखेड़े में ना होके वो कोलकाता में होगा।
हम्म
ये पीसीबी की एक स्पेशल रिक्वेस्ट थी और जिसके बाद मतलब आईसीसी ने इसको डिसाइड किया था कि ये वेन्यू वाला जो चीज़ है उसमें पाकिस्तान का मैच सेमीफाइनल में अगर
हम्म
उन्होंने कहा हम वानखेड़े में नहीं खेलेंगे, मुंबई में खेलेंगे।
पाकिस्तान, हाँ उन्होंने बताया था कि हम मतलब उनकी रिक्वेस्ट एक थी जिसको मानी गई थी रिक्वेस्ट को कि अगर हम सेमीफाइनल में पहुंचते हैं तो हमारा मैच कोलकाता में रखा जाए।
हम्म
तो इस कारण अगर पाकिस्तान पहुंचती है तो Indian Team का मैच जो है नहीं, मतलब कुछ चीज़ें होती है कि आपने अभी देखा होगा कि जैसे इंडिया और पाकिस्तान की चीज़ों को लेकर अभी एशिया कप में भी हुआ था, एशिया कप की मेज़बानी जो थी वो पाकिस्तान को मिली थी, लेकिन उसमें फिर मतलब भारत ने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया।
मतलब ये रिक्वेस्ट कोई भी कर सकता है कि यहाँ खेलना है यहाँ नहीं खेलना। हम्म हम्म
फिर वहाँ पे रोल आया कि चलो ठीक है इंडिया के जो मैचेज हैं वो श्रीलंका में कराए जाएंगे और श्रीलंका खुद के मैच जो है वो श्रीलंका में खेलेगी और पाकिस्तान अपने मैच जो है वो पाकिस्तान मतलब वहाँ खेलेगी, अपने कंट्री में खेलेगी।
हम्म अच्छा।
तो वही चीज़ हुआ। तो यहाँ हर कोई रिक्वेस्ट और वो चीज़ नहीं होता है, लेकिन एक ऐसा रहता है कि जैसे इसमें मतलब अगर डिप्लोमेटिक रीजंस की वजह से तो उसमें वो रिक्वेस्ट की जा सकती है।
हम्म हम्म
उन्होंने बोला, मतलब साफ तो उन्होंने बोला कि हमारी सुरक्षा को खतरा है, मतलब जो पीसीबी का रिक्वेस्ट था बेसिकली यही था
हाँ
किसकी सुरक्षा खतरा?
पाकिस्तान की टीम का।
हाँ, तो भाई, तो मेन सिनेरियो सबसे यही है, एकदम सिंपल सा समझ लो कि टॉप पे भारत को रहना है, चौथे नंबर पे पाकिस्तान को रहना है, और फिर एकदम बम्पर मैच होगा सेमीफाइनल, और फिर वहाँ तो जानते ही हैं, फिर हम लोग फाइनल में पहुंचेंगे।
हाँ हाँ। तो भाई साहब इतना सारा गणित था, ये लाल भी बताया, हरफ बताया, और उसके बाद बताया कि कैसे पाकिस्तान पहुंच सकता है। अब पहुंचे कि नहीं पहुंचेगा ये पाकिस्तान की टीम की दुआ पर है, है ना, और वहाँ के लोगों की दुआ पर है। यहाँ के लोग भी मना रहे कि हो जाए मैच, है ना, देखा जाए कौन जीतता है। तो इतने ज्ञानी लोग हमारे सामने थे। आपको ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और कुछ भी बताना तो ज़रूर लिख दीजिए, देखा जाएगा, पढ़ा जाएगा। तब तक के लिए शुक्रिया।